हलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है सांबर आज हम प्याज वाला सिंपल सांबर बनाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं यह बना रही हूं कुकर मी और मेरा सांबर अब तयार हो चुका है तो आगे इस利 might को देखते हैं यह बिना सब्जीओं वाला प्याज वाला सांबर है तो चलिए देखते हैं रिसिपी को तो सांबर बनाने के लिए यहाँ इसको मैंने अधा पप दूर की डाल ले ली है इसको पहले हम अच्छे से दो लेंगे दोने के बाद आप चाहें तो इसे बिगो कर रख सकते हैं और चाहें तो इसे डारेक्ट बना सकते हैं तो दाल को मैंने अच्छे से दो लिया है और इसमें डारेक्ट बना रही हूं इसमें मैंने दो कप पानी डाल दिया है अधा कप दाल में डाला है दो कब पानी अब टेस्ट के अपर्डिकिस में डालेंगे नमक, या इसमें 1 टीस्पून डालेंगे, घल्दी पाउडर डालेंगे, 1 अब दू इसके अलाबा मेने चार कटी हुई हरी मिर्चा लिए हैं और एक कटा हुआ प्याज ले लिया है, ये हम कच्छा ही ढाल देना है दाल में ऐसे घुना भत लिए खुआ है एक कटा वगभी टॉमाटर लेलिए है तामाटर को भी हमे है डाल देना है अब इसको हम CARS करेंगे चार सी टी तक है तो दाल को मेंने तो इसको चार सीटी हो चुकी है आए चेक करते हैं तो यह देखिए हमारी दाल अच्छे से गल जाती है तो जरूरी नहीं है कि इसे बिगो कर रखें यह बिना बिगो अच्छे से गल जाती है अगर आपकी दाल नहीं गले तो आपस से एक दो सीटी और लगा सकते हैं तो दाल हमारी अच्छे से गल चुकी है लेकिन अभी यह थोड़ी सी गाड़ी है इसमें थोड़ा पानी और मिलाएंगे हम क्योंकि सामबर थोड़ा पतला अच्छा लगता है चावल के साथ बना रही हूं है तो इसमें पानी डालके हम इसको एक बॉयल आने देंगे और इसमें डालेंगे हम फ्रेशली कटा हुआ हरा अधनिया डालेंगे आ है अभातं प्रेशा ना ज़िक हूं हां सभी य Seni डालेंगे यह मैं प्याज वा ला देगता है यह इसमें बहुत तेस्टी लगता है चावल कशेन के दाने की बेटाइन नमक और मिर्ची का चेक कर लेना थोड़ा सा कम जाद लगे तौ एक डालना है थोड़ा साश्च मिलाएंगे सांबर मसाला असवारी में बूल गई थी तो यहां पर हम मिला रहे हैं इसमें दो बड़े चमाच एवरेस्ट का सांबर मसाला और सांब तो यहां पर मैंने तड़का पहन ले लिया है इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे तेसी गी अब उसको गरम होने देंगे अच्छे से तेल गरम होते ही इसमें हींग डालनी है अगर हींग है तो आपके पास मेरे पास हींग नहीं है तो मैं नहीं डाल रही हूं और इसमें डालेंगे हाफ टीस्फून सर्सों अब डालेंगे करी तपके अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया और मिर्ची का पाउडर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर अब इस तड़के को हम अपने डाल में डाल तो भाई तयार हो चुका है हमारा श्याज़ वाला सामबर इस सामबर को आप चावलों के साथ खा कर देखे बहुत ही तेस्टी लगता है तो आए इसे सर्फ करते हैं तो सांबर और राइस को मैंने सर्फ कर लिया है आप देख सकते हैं यह देखिए चावल मैंने इस तरह से सर्फ की हैं और टोरी में डाल के मैंने उल्टा कर दिया है और यह सांबर मैंने इसमें डाल दिया है तो हमारे सांबर और राइस खाने के लिए बिल्कुल तयार है तो इसी तरह से बनाइए दोस्तों सिंपल सा प्याज वाला सांबर और यह देखिए मैं आपको आगे से दिखाते हूं और रेस्पी पसंद आये तो प्लीज लाइप शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें मिरते हैं फ्रेंड्स फिर एक नहीं रेसिपी में बाबाय फ्रें